नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी आपकी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें आपने देखा होगा कि सबसे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देखा था और उस पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। फिर हम लोगों ने मध्यकालीन भारत का इतिहास देखा, उसमें भी हम लोगों ने बड़े डीपली जाकर बहुत ही विस्तार से बात की हुई है। और अब हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास पर भी बात करेंगे और इसे भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे। हर टॉपिक पर आप देखेंगे बड़ा डीपली अंदर तक घुस घुस कर हम लोग देखेंगे। और आप लोगों को फिर से बता देता हूँ, जब मैं स्टेट PCS कहता हूँ ना, सिविल सर्विस कहता हूँ ना, तो आप देखिए सिविल सर्विस मतलब UPSC की तैयारी कर रहे हैं जो लोग, और स्टेट PCS कहने का मतलब होता है कि MPPSC, बिहार PCS, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, या फिर आप देखिए उत्तराखंड, या फिर आप देखिए उत्तर प्रदेश, इस तरह के सभी स्टेट भी अपने एग्जाम करवाते हैं, स्टेट एग्जाम UPSC की तरह, समझ रहे हैं आप लोग। उनमें आप लोगों को फ़ायदा देंगी क्लासें, चाहे आप लोग प्रीलिम्स की बात कर लीजिए, फिर चाहे मुख्य परीक्षा की बात कर लीजिएगा। और आपको बता दूं आपका बेस भी मजबूत होगा। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल होगा कि हम तो वनडे एग्जाम की तैयारी करते हैं, SSC, Bank, Railway, या आप देखते हैं कि तमाम स्टेट भी अपने एग्जाम करवाता है, एसआई, Bank, एसआई, दरोगा जिसकी बात करें, टीचर्स, पुलिस, समझ रहे हैं, डाक विभाग में होती भर्ती, तो उनके लिए तो आप देखिए बहुत ही विस्तार से क्लासें हैं। तो अगर वो इन क्लासों को कवर करते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि एक भी क्वेश्चन कहीं के कहीं जाने वाला है। सब कुछ आप लोग समाधान उनके आंसर देने की स्थिति में आराम से पहुंच जाएंगे। और एक बात और बता देता हूं, स्टेट PCS और सिविल सर्विस तैयारी करने वाले सभी लोगों के लिए बता रहा हूं कि आप लोग जितना अधिक हो सके NCERT बुक्स को जरूर पढ़िएगा, समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि बिना NCERT पढ़े कुछ नहीं उखड़ने वाला है। तो सबसे पहले जब आप लोग तैयारी शुरू करते हैं या करने की सोच रहे हैं तो कम से कम जितने बार, मैं कहता हूँ दो तीन बार तो आप लोगों को NCERT कम से कम पढ़नी है। फिर जितने बार आपको पास टाइम है तो आप लोग पढ़ सकते हैं। तो आधुनिक भारत में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे उस पर बात कर लेते हैं और आपको एक और जानकारी दे देते हैं। जानकारी बहुत देता रहता हूँ कि देखिए इसके लिए आपकी एक प्लेलिस्ट सूची सेपरेट बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो आपका प्रीलिम्स का जो सिलेबस है ना वो सब कवर करवाया जाएगा, फिर चाहे उसमें इतिहास हो, फिर चाहे संविधान हो, फिर चाहे भूगोल हो, चाहे अर्थव्यवस्था हो या आपका सामान्य विज्ञान हो, ठीक है। तो आप लोगों को टेंशन फ्री हो जाना है। आधुनिक भारत में हमें पढ़ना क्या क्या है तो पहले तो यही देख लीजिए आप लोग।
तो इसमें हम लोग सबसे पहले बात करेंगे जो यूरोपीय वाणिज्य कंपनियाँ आई जो भारत में, उन पर विस्तार से बात करेंगे। और आप देखिए ये कंपनियाँ आई थी काम धंधा करने के लिए और करने लगी, यहाँ राज करने लगे, आप समझ रहे हैं। तो इन कंपनियों के बारे में भी जानेंगे, इन कंपनियों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी आते हैं और किस तरह से देश को लूटा, आप समझ रहे हैं। हम लोग बहुत अमीर हुआ करते थे। भारत में दूसरा टॉपिक आप लोग देखेंगे, भारत में ब्रिटिश राज्य की स्थापना किस तरह से हुई, इस पर बात करेंगे। तीसरे टॉपिक में हम लोग साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। फिर हम लोग भारत में विभिन्न संस्थाओं का विकास किस तरह से हुआ है उसे भी देखेंगे। फिर हम लोग किसान और आदिवासी आंदोलन कैसे हुए उन्हें भी देखेंगे। सन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भी देख लेंगे। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से आप देखिए आपकी मुख्य परीक्षा हो या प्रीलिम्स हो, हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। और आप लोगों से एक और बात कहनी है, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के जरूर देखा करिएगा, उनका विश्लेषण किया करिएगा, तो आप लोगों को मालूम चल जाएगा कि मैं कितना सच बोलता हूं। समझ रहे हैं आप लोग। भारत में सामाजिक और आर्थिक सुधार आंदोलन के बारे में जानेंगे। भारत में राष्ट्रवाद का उदय और कांग्रेस की स्थापना किस तरह से हुई उस पर भी बात करेंगे। नरमपंथ और गरमपंथ आंदोलन पर भी बात करेंगे। प्रथम विश्व युद्ध की राजनीति पर भी हम लोग बात करेंगे। भारत में क्रांतिकारी आंदोलन देखेंगे, भारत में जो क्रांतिकारी आंदोलन हुए उन्हें भी देखेंगे। राष्ट्रवादी आंदोलन और गांधी जी के बारे में बात करेंगे हम लोग। भारत में वामपंथी आंदोलन हुए उन्हें भी देखेंगे। द्वितीय विश्व युद्ध की राजनीति किस तरह से रही है उन्हें भी देखेंगे। भारत की स्वतंत्रता की ओर, यानी कि आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिल गई, तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे। भारत में सांप्रदायिकता एवं देश का विभाजन किस तरह से हुआ, आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान पहले हमारा हिस्सा हुआ करता था, फिर अलग हो जाता है, कुछ नेताओं को उसमें आप देखिए उनके अपने हित थे और भी बहुत सारे कारण थे, उन पर बात करेंगे। स्वतंत्रता आंदोलन में विभिन्न वर्गों की भूमिका क्या रही है उन्हें भी देखेंगे। स्वतंत्रता आंदोलन में विभिन्न दलों की भूमिका किस तरह से रही है उन्हें भी देखेंगे। आधुनिक भारत में चर्चित व्यक्ति कौन-कौन से थे, समझ रहे हैं आप लोग, उन्हें भी देखेंगे। और स्वतंत्रोत्तर युग उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ तक, इसे भी देखेंगे। और आधुनिक भारत तिथिवार घटनाक्रम जो भी हुई हैं उन्हें भी हम लोग आराम से देखेंगे, बड़े बिंदास तरीके से हम लोग बात करेंगे। तो आधुनिक भारत के इतिहास में इन सभी को हम लोगों को बात करनी है। क्या करनी है? बात करनी है। और टॉपिक बाय टॉपिक हम लोग बात करेंगे, तो आप लोगों को परेशान भी नहीं होना है।
और मुझे लगता है कि आप लोग आराम से समझ में आता रहेगा। फिर भी अगर आप लोगों की कोई शिकायत रहती है, कोई सुझाव रहता है, या फिर आप देखिए कोई सवाल रहता है, तो आप लोग कैसे भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, या जीमेल के थ्रू भी पूछ सकते हैं आप लोग, या फिर आप लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं, फेसबुक पेज पर भी मैसेज करके आप लोग पूछ सकते हैं। आप लोगों को स्वतंत्रता है, आज़ादी है, आप लोग अपने भी विचार नीचे दे सकते हैं, बता सकते हैं। आप लोगों से बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है, मुझे भी। चलिए तो हम लोग बात करेंगे पहले चैप्टर के बारे में।